हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हमारे लेक्चर में 56 पर। स्टैक्स हम पढ़ रहे हैं, अब तक हमने Stack और उसकी इंप्लीमेंटेशन देख ली है। Stack के बेसिक टू मीडियम लेवल की आठ क्वेश्चंस भी कवर कर लिए हैं। अब आने वाली पांच वीडियोस में या फिर आने वाले पांच क्वेश्चंस के अंदर हम बहुत अच्छे क्वेश्चन करने वाले हैं और Stack के हार्ड लेवल क्वेश्चन होंगे सारे के सारे, नो मीडियम नो ईजी, सारे हार्ड लेवल क्वेश्चन होने वाले हैं। ठीक है, तो इस Video के अंदर हम बात करने वाले एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका नाम है largest rectangular area in histogram. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है, इसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, ये एक हार्ड लेवल क्वेश्चन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको सॉल्व करने से पहले आपको एक complementary warm up type question, एक मीडियम क्वेश्चन हम फटाफट कर लेते हैं, Next Smaller Element, उसके बाद हम ये क्वेश्चन पकड़ेंगे। ठीक है, आसान है, सब समझ में आ जाएगा अभी। तो क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है कि Next Smaller Element, क्या मतलब है इस बात का, फटाफट समझ लेते हैं। लेट्स से मेरे पास इनपुट में एक एरे या फिर एक वेक्टर पड़ा हुआ है जिसके अंदर कुछ एलिमेंट पड़े हैं टू वन फोर थ्री, ये चार एलिमेंट मेरे पास पड़े हुए हैं। अब क्या हुआ, मेरे से क्वेश्चन ने बोला कि Next Smaller Element, यानी हर नंबर के लिए, हर नंबर के लिए, हर नंबर के लिए मुझे फर्स्ट Smaller Element पकड़ा दो। एग्जाम्पल के लिए लेट्स से टू की मैं बात कर रहा हूँ, तो इस टू के लिए इस पूरी विंडो में जो भी फर्स्ट Smaller Element आ रहा है वो बता दो। तो इस पूरी विंडो में अगर मैं जाऊँ, पहले मैं वन पे गया तो वन तो छोटा आ गया, तो ठीक है, इसका आंसर ही वन हो गया, बढ़िया। फिर मैंने क्या बोला, यार ये जो वन है, अगर मैं इस वन की बात करूँ तो इस वन के लिए इसके आगे वाली इस पूरी विंडो में जो भी पहला Smaller Element आ रहा है वो बता दो। तो फोर भी छोटा नहीं है भाई और थ्री भी छोटा नहीं है, तो इस केस में क्या करो, आंसर माइनस वन बता देना, बढ़िया। फिर मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि यार फोर के केस में इस पूरी विंडो में जो भी पहला Smaller Element आ रहा है वो बता दो। तो फोर जो है, जो थ्री है वो छोटा है फोर से, तो इन शॉर्ट आपका आंसर थ्री आ गया, बहुत बढ़िया। फिर मैंने क्या बोला कि यार ऐसा करो, इस थ्री के केस में आगे वाली विंडो में जो भी फर्स्ट स्मॉल एलिमेंट आ रहा है वो बता दो, पर आगे तो कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, तो आंसर माइनस वन बता दो भाई। इन शॉर्ट इस इनपुट एरे के लिए आंसर क्या आ गया, one minus one three minus one. ये बात समझ में आई, यानी टू के लिए पहला स्मॉलेस्ट एलिमेंट वन था, फिर वन के लिए स्मॉलेस्ट एलिमेंट है ही नहीं इसलिए माइनस वन आ गया, फिर फोर के लिए एलिमेंट जो था वो थ्री था और थ्री के लिए तो कोई एलिमेंट है ही नहीं, माइनस वन। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन कहता है कि यार जो भी आपको इनपुट एरे दिया हुआ है उनके लिए next smaller element, next smaller element का क्या मतलब है कि अगर इस प्रकार लेट से एरे है तो मैं अगर इस एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, इसके लिए Next Smaller Element फाइंड करने जा रहा हूँ, मैं टू के लिए Next Smaller Element फाइंड करने जा रहा हूँ, तो कुछ नहीं करना, इसके आगे वाली विंडो में चेक कर लो पहला Smaller Element कौन सा है, पता लग जाएगा, वही बता देना, वही आंसर है। ये ये क्वेश्चन कहता है, इसकी भाषा ये, आप इसको खुद पढ़ सकते हैं एक बार, आपको समझ में आ जाएगा। और फिर हम बात करते हैं अप्रोच के बारे में, इंट्यूशन, ब्रूट फोर्स, कैसे भैया सॉल्व कैसे करना है, दिमाग में कैसे आ रही है चीज़ें, वो समझेंगे। ठीक है, अप्रोच में जाने से पहले फटाफट अपने स्पॉन्सर को शाउट आउट देते हैं। ठीक है, thanks to them. Coding Ninjas क्या है, it is one of the largest coding education platform, जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूं यार, मशीन लर्निंग कर लूं, एंड्रॉइड कर लूं, वेब डेवलपमेंट कर लूं, सिस्टम डिजाइन कर लूं, Core subject O S D B M S वगैरह पढ़ लूँ, मैं यार डी एस ए कर लूँ जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद। हम पहुंच चुके अप्रोच के ऊपर। अप्रोच क्या कहती है, रिश्ता क्या कहलाता है, फटाफट लिख देते हैं यहाँ पे। तो मैंने बोला अगर मेरे पास इनपुट एरे ये है टू वन फोर थ्री, तो एक सिंपल अप्रोच जो आपके दिमाग में आ रही है, जो मेरे दिमाग में आ रही है, वो क्या आ रही है कि यार अगर मैं लेट से टू को ले लेता हूँ तो एक नंबर है टू, तो टू के लिए मैं क्या करूँगा, इस पूरी विंडो में जाऊँगा, टू के लिए मैं वन फोर थ्री इस पूरे में चेक करके आंसर निकाल लूँगा। ठीक है, कितने कंपेरिजन हो गए वर्स्ट केस में एन माइनस वन कंपेरिजन हो गए। एन माइनस वन कैसे, क्योंकि ये पूरा एन है तो ये इतना वाला एन माइनस वन हुआ ना। फिर मैंने क्या बोला, मैं वन के लिए गया, अब मैं वन वाले एलिमेंट के लिए इस पूरी विंडो को चेक करूंगा। ये पूरी विंडो क्या है, फोर कॉमा थ्री, कितने कंपेरिजन हो गए, एन माइनस टू कंपेरिजन हो गए, है ना, समझ में आई। या फिर आपको सिंगल सिंपल शब्द में बताऊं, टोटल एलिमेंट एक दो तीन चार है, तो इस केस में तीन कंपैरिजन हो गए और इस केस में एक दो दो कंपैरिजन हो गए। फिर मैं फोर की अगर बात करूँ तो फोर के लिए मैं आगे वाली विंडो में जाऊँगा, आगे वाली विंडो में सिर्फ थ्री दिखता है, तो सिर्फ थ्री से कंपेयर करूँगा, यानी एक कंपेरिजन हो गया। और थ्री के लिए जाऊँगा, थ्री के लिए तो आगे वाली विंडो में कुछ पड़ा ही नहीं है, जीरो कंपेरिजन हो गया, खाली है। In short three comparison, two comparison, one comparison, zero comparison. मुझे क्या समझ में आ रहा है कि भैया मेरी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस सोल्यूशन की होने वाली है वो हो जाएगी ओ ऑफ एन स्क्वायर। कैसे, क्योंकि मेरा एक फॉर लूप चलेगा int i is equal to zero से लेके लेस देन एन तक, और उसके अंदर एक और फॉर लूप चलेगा जो कि आगे वाली विंडो को चेक करेगा, basically j is equal to i plus one से लेके लेस देन एन तक। समझ में आई? तो इसलिए मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस केस में क्या हो गई, ओ ऑफ एन स्क्वायर। अगर हम सब जानते हैं ओ ऑफ एन स्क्वायर जो है कुछ मजेदार नहीं है, बेकार है। क्या मैं इसको ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ, सवाल है क्या मैं इसको ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ, उस पर चलते हैं। हमने बोला कि यार मुझे ना कोई दूसरी अप्रोच निकाल के दो जिस पे मैं ये जो मेरा एग्जांपल है two one four three, let से मैं इसको एन स्क्वायर की जगह ऑफ एन में सॉल्व कर पाऊँ। मैंने बोला ठीक है, है एक है मेरे पास, बता सकता हूँ, मैं समझा सकता हूँ तुमको, ठीक है। तो इसको फटाफट समझते हैं। तो हमने क्या बोला, रादर देन मैं एक एलिमेंट को पकड़ूँ और उसकी पूरी विंडो चेक करके आऊँ, उससे अच्छा मेरे पास एक सोल्यूशन है। सोल्यूशन क्या कहता है, मैं Stack को यूज़ करूँगा। कैसे करूँगा समझ लेते हैं, और क्यों यूज़ करूँगा अभी समझ लेते हैं। अगर मैं इस एग्जाम्पल की बात करता हूँ और मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक Stack पड़ा हुआ है, लेट्स से यहाँ पे मेरे पास एक Stack पड़ा हुआ है, ये मेरे पास एक Stack है, ठीक है। तो अब क्या होने वाला है, मैंने बोला ये मेरे पास इनपुट है और ये मेरे पास मेरा Stack पड़ा हुआ है। मैंने क्या बोला, Stack क्यों पड़ा है, Stack के अंदर मान के चलो कि इसके अंदर आपको वो फर्स्ट Smaller Element जो मैं फाइंड करना है इसके अंदर ही मिलने वाला हो, इसके अंदर ही मिलेगा हर केस में, ठीक है। तो मुझे क्या पता है कि यार दो तरीके हैं मेरे पास, या तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ लेफ्ट टू राइट जाऊँ एलिमेंट्स के लिए, या फिर मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ, मैं राइट टू लेफ्ट जाऊँ, ठीक है। तो अब अगर मैं बोलूँ कि लेट्स से मैं लेफ्ट टू राइट जा रहा हूँ तो क्या होगा, मैं टू पे गया, पर टू के लिए तो मेरे को ये पूरा पार्ट प्रोसेस करना पड़ेगा, फिर मैं वन पे गया, वन के लिए मुझे ये पूरा पार्ट प्रोसेस करना पड़ेगा, इन शॉर्ट फिर दोबारा वहीं पे आ गया एन स्क्वायर में, ये थोड़ी करना है। तो इसलिए मैंने क्या बोला, इसको छोड़ देते हैं और फटाफट यहाँ से जाते हैं कि अगर मैं यहाँ थ्री पे जाता हूँ तो यार मेरे को सिर्फ इतना पार्ट प्रोसेस करना है, और मुझे पता है कि हमेशा राइट मोस्ट एलिमेंट के लिए Next Smaller Element माइनस वन आने वाला है, क्योंकि इसके आगे कोई एलिमेंट होता ही नहीं है, ठीक है। फिर मैं जब फोर पे गया तो इतना पार्ट तो ऑलरेडी प्रोसेस्ड है, इतना पार्ट तो ऑलरेडी प्रोसेस्ड है। फिर जब मैं वन पे गया तो फिर दोबारा इतना पार्ट ऑलरेडी प्रोसेस्ड है, ठीक है। तो मुझे दिख रहा है कि मेरा नंबर कंपैरिजन है बचा लूँगा मैं, मैं अगर यहाँ से जाऊँगा तो मेरा नंबर कंपैरिजन है बचा लूँगा। तो यहाँ शुरू करते हैं एक बार, ठीक है। तो मैंने बोला इस अप्रोच को शुरू करते हैं और अच्छे से बनाता हूँ इसको एक बार, मैंने इसको अच्छे से क्लियर कर देता हूँ और दोबारा लिख देते हैं कि ये है टू, ये है वन, ये है फोर, ये है थ्री। तो लेट्स से मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया एलिमेंट्स को, मैं थ्री को Stack में डालने आया, या फिर मैं थ्री को Stack में डालने क्यों आ रहा हूँ, मैं बेसिकली थ्री मेरे पास आया और मैंने बोला चलो भाई इसका मुझे Next Smaller Element बता दो फटाफट। मैंने बोला थ्री का Next Smaller Element बता दो फटाफट, ये हुआ सवाल। तो उसमें Next Smaller Element चाहिए, इस Stack में चले जाओ भाई, इस Stack में जाके चेक कर लो, ठीक है। अब हमने क्या पता है कि जब थ्री Stack में गया, इसने बोला तो ये तो एम्प्टी पड़ा हुआ है, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, माइनस वन होना चाहिए, पर एम्प्टी है ना यार, ऐसे तो हम कंफ्यूज आए कोड करते हुए। तो मैंने बोला इसको स्टार्टिंग में ना इस Stack के अंदर माइनस वन स्टोर कर लेना, स्टार्टिंग में स्टोर कर लेना, क्योंकि मुझे पता है मैं राइट से आऊँगा और मेरे को हमेशा पता है कि यार इसका आंसर हमेशा मुझे माइनस वन ही देना है। तो मैंने स्टार्टिंग में एक एलिमेंट, जब भी मैंने Stack बनाया होगा कि यार एक Stack बना दो, और उसके अंदर मैंने सबसे पहले पुश करके रखा होगा इनिशियल वे में, समझ आ गई। तो थ्री के लिए जब मैं यहाँ पे आया तो मैंने क्या किया, मैंने बोला कि यार छोटा एलिमेंट ढूंढ के लाओ, छोटा एलिमेंट लाओ लाओ। तो आपने ऊपर से देखा कोई छोटा एलिमेंट पड़ा है, तो इस केस में आपको माइनस वन मिल गया। इन शॉर्ट हो सकता है कि ना मिले, ठीक है। छोटा एलिमेंट लाओ, तो आपने Stack में देखा, तो आपने Stack में देखा क्या पड़ा हुआ है Stack के टॉप में। दो केस हो सकते हैं भाई, या तो कोई छोटा एलिमेंट मिल जाए, या तो कोई छोटा एलिमेंट मिले, या तो कोई बड़ा एलिमेंट मिले। अगर छोटा एलिमेंट मिल गया तो भाई वही तो आंसर है, वही तो आंसर है, स्टोर करा लो उसको, ठीक है, उसको स्टोर करा लो। और फिर क्या करो, जो भी आपका वैल्यू था, लेट्स से कि थ्री को मैं करंट के द्वारा दर्शा रहा हूँ, उसको पुश कर देना, एस डॉट पुश करंट, बढ़िया। फिर मैंने क्या बोला, अगर मान लो बड़ा एलिमेंट मिला है तब, अगर बड़ा एलिमेंट मिला है तब, तो मतलब बड़ा है तो क्या हुआ भाई, छोटा ढूंढ के लाओ मेरे लिए। तो मैंने क्या बोला, छोटा ढूंढ के लाओ, छोटा ढूंढ के लाओ भाई, नहीं है तो लाओ मेरे लिए। तो बेसिकली मैंने क्या बोला कि जब तक जो भी एलिमेंट आपका यहाँ पड़ा हुआ है, लेट्स से एस डॉट टॉप को मैंने बोल दिया एलिमेंट, एस डॉट टॉप को मैं एलिमेंट से दर्शा रहा हूँ, तो मैंने बोला जब तक मेरा एलिमेंट जो है, या फिर जब तक मेरा एस डॉट टॉप जो है वो बड़ा है किससे, मेरे करंट एलिमेंट से, करंट मतलब थ्री, तब तक मैं पॉप करता रहूँगा, तब तक मैं पॉप करता रहूँगा। और जब मैं लूप से बाहर मिलूंगा तो गारंटी वाली बात है कि एस डॉट टॉप के अंदर छोटा एलिमेंट ही पड़ा होगा, तो उसको मैं आंसर में स्टोर करा लूँगा, मेरा आंसर में स्टोर करा लूँगा उसको मैं। इतना करने के बाद मैं क्या बोलूँगा, एस डॉट पुश करंट।
समझ में आ गई? एल्गोरिथम क्या कहती है कि कोई भी एलिमेंट मेरे पास आए, जैसे लेट से थ्री की मैं बात कर रहा हूँ, तो थ्री के लिए जब मैं गया तो मैंने एस डॉट टॉप से कंपेयर किया और चेक किया छोटा पड़ा है कि बड़ा पड़ा। अगर छोटा पड़ा है तो आंसर स्टोर करा लिया और उसके बाद पुश कर दिया। अगर बड़ा पड़ा है तो भैया छोटा फाइंड आउट करा और उसका स्टोर करके पुश कर दिया। सिंपल सिंपल लॉजिक है। ये देखो इंटरसेक्ट कर रहा है लॉजिक, अभी कोड बहुत छोटा बनेगा इसलिए, समझ रहे। तो अब इसको फटाफट ड्राई रन कर लेते हैं। अब सबसे पहले हमारे पास थ्री आया, थ्री आया तो थ्री को मैंने माइनस वन से कंपेयर किया कि minus one less than three, भाई साहब ट्रू आ गया। ट्रू के केस में क्या करते हैं, आंसर स्टोर करते हैं। आंसर क्या आएगा, माइनस वन। समझ में आई ये चीज़? आंसर क्या आ गया थ्री के केस में, माइनस वन आ गया। बहुत बढ़िया। फिर मैंने थ्री को पुश कर दिया। अगला देखते हैं, फोर आया। फोर को मैंने टॉप यानी थ्री से कंपेयर किया, थ्री लेस देन फोर, भाई ट्रू आ गया। फिर से ट्रू आता है तो क्या करते हैं, आंसर स्टोर करते हैं। तो फोर का आंसर क्या आ गया, थ्री आ गया। और क्या करते हैं, पुश कर देते हैं फोर को, तो फोर यहाँ पे आ गया। फिर क्या आया, वन। वन को मैंने टॉप यानी फोर से कंपेयर किया, four less than one, by false आ गया। फॉल्स के केस में करते हैं पॉप करते हैं जब तक छोटा एलिमेंट नहीं मिलता, तो फोर मैंने हटा दिया। अब थ्री आया, थ्री कंपेयर कर लिया, थ्री लेस देन वन, भाई फिर से फॉल्स आ गया, इसको भी पॉप कर दिया। फिर आया minus one less than one, minus one less than one, भाई ट्रू आ गया। ट्रू के केस में आंसर स्टोर कराते हैं तो वन का आंसर माइनस वन हो गया और वन मैंने पुश कर दिया इसके अंदर, वन आ गया। फिर क्या हुआ, अब मेरा टू आया, टू को मैंने कंपेयर किया टॉप से, टॉप में क्या वन पड़ा हुआ, तो हमने one less than two, answer क्या आ गया ट्रू। ट्रू के केस में आंसर स्टोर कराते हैं, टू का आंसर क्या हो गया वन, है ना, ये जो वन पड़ा हुआ है। और फिर हम क्या करते हैं, इस टू को पुश करा देते हैं, तो यहाँ पे टू आ गया। इन शॉर्ट मेरा आंसर मैंने निकाल लिया। इन शॉर्ट ये मेरा आंसर एरे बन गया भाई, ये मेरा आंसर एरे बन गया। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सॉल्यूशन की ओ ऑफ एन है, N is number of array present in the input array. बहुत बढ़िया, इसको फटाफट कोड कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम लेते हैं क्योंकि इसके बाद हमें मेन क्वेश्चन पर भी जाना है। तो हमने बोला बहुत सिंपल है भाई, हमने बोला बहुत सिंपल है। सबसे पहले एक Stack बना लो, Stack बना लिया, Stack इंट एस, और ऐसा करो कि Stack को इंक्लूड भी कर लो, ठीक है। और Stack बना ही लिया तो एस में पुश कर दो स्टार्टिंग में ही माइनस वन। बढ़िया, एक आंसर एरे बना लो, वेक्टर इंट आंसर। अब मैंने क्या बोला, एक लूप चलाओ, for loop, for int i is equal to n minus one से लेके i greater than equal to zero से लेके आई माइनस वन एस, ठीक है। हमने क्या बोला कि जब तक तुम्हें एक छोटा एलिमेंट नहीं मिलता तब तक पॉप करते जाओ। हमने क्या बोला, while s dot top is greater than equal to greater than equal to what, आपका जो भी करंट एलिमेंट है, करंट क्या होता है भैया, मैंने बोला int current is equal to A R R of i. बढ़िया, आगे समझ में। तब तक हमें क्या करना है, एस डॉट पॉप करना है। अब हमने क्या बोला, अगर तुम लाइन नंबर फोर्टीन पहुंच गए हो, इसका मतलब क्या है कि आंसर इज Stack का टॉप। इन शॉर्ट हमने बोला answer of i is equals to stack का टॉप। बहुत बढ़िया। और इसका हम क्या करते हैं, Stack में पुश कर देते हैं जो हमारा करंट एलिमेंट होता है। बहुत बढ़िया, मैंने बोला इतना ही था कोड।
खत्म, इतना ही कोड था। ये करा हमने हमने क्या बोला कि जब तक छोटा नहीं मिलता तब तक पॉप करते जाओ। अगर लाइन नंबर फोर्टीन पहुंच गया तो मैं छोटा मिल चुका है, छोटा मिल चुका है, है ना, और हमने शो करा लिया छोटे वाले आंसर को, और हमारा जो करंट एलिमेंट हमने निकाल रखा था उसको हमने पुश कर दिया, सिंपल। तो इतना छोटा सा प्यारा सा कोड है। और एक करेक्शन हम कर सकते हैं यहाँ पे कि हमने बोल दिया एन है भाई, हमें बेसिकली इनिशियलाइज कर दिया कि हमारे आंसर का साइज एन है, और इसको रन कर लेते हैं फटाफट। चलना चाहिए, चलना चाहिए, करेक्ट आंसर सबमिट कर देते हैं, करेक्ट आंसर आना चाहिए, ठीक है, आ जाएगा वो तो। आगे चलते हैं फटाफट, आ जाए यार, बढ़िया, करेक्ट आंसर आ गया। तो इस प्रकार आपने एक Next Smaller Element निकालना सीख लिया है। अगर आपसे अब कोई बोले कि दोस्त मुझे Next Smaller Element बताओ, तो आपके पास एक एल्गोरिथम पड़ी हुई है जो कि ऑफ एन में निकाल के दे देती है। अगर मैंने आपको बोला तो मुझे Previous Smaller Element निकाल के दो, तो अब ये Previous स्मॉलर क्या चीज़ है भाई, जैसे हमने टू वन फोर थ्री में किया था, तो इसमें हम क्या कर देते, थ्री के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, फोर के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, वन के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, टू के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, ठीक है। उसी प्रकार प्रीवियस केस में क्या होगा, प्रीवियस केस में क्या होगा कि टू के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, वन के इधर कौन सा छोटा एलिमेंट है, फोर के इस साइड कौन सा छोटा एलिमेंट है, और थ्री के इस साइड कौन सा छोटा एलिमेंट है, ठीक है। तो छोटी सी कंडीशन में चेंज होगा भाई, आपके फोर लूप का फ्लो चेंज हो जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप Previous Smaller Element भी निकाल पाएंगे। अब चलते हैं हमारे मेन क्वेश्चन पर, जिसका नाम है largest rectangular area in histogram. Question कहता है, क्वेश्चन कहता है largest rectangular area in histogram. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा सॉल्व करने के बाद, हार्ड लेवल है तो मजा ही आएगा, ठीक है। अच्छे से बना के दिखाते हैं आपको। क्वेश्चन क्या कहता है, यहाँ पे मेरे पास एक ग्राफ दिया हुआ है इन्होंने, मैंने बोला मैंने बोला कि ये मेरा टू का ग्राफ है, फिर ये मेरा वन है, ये मेरा फाइव है, ये मेरा सिक्स है, और फिर ये फिर से मेरा टू है, और ये थ्री है, ठीक है। तो इस प्रकार मैंने ग्राफ बना लिया। अब मैंने क्या बोला, अब मैंने क्या बोला कि ये था टू, ये था वन, ये था फाइव, ये था सिक्स, ये था टू और ये था थ्री। बढ़िया। लार्जेस्ट Rectangular Area निकालना है, कैसे निकलेगा? मैंने बोला कि यार रेक्टेंगल तो बहुत सारे बन रहे हैं, देखो ये एक रेक्टेंगल है, फिर ये एक रेक्टेंगल है, फिर ये एक रेक्टेंगल है, ये भी एक रेक्टेंगल है, ये भी एक रेक्टेंगल है और ये भी रेक्टेंगल है। अगर मैं और सोचूं तो यार ये भी एक रेक्टेंगल है, पर ये तो पूरा भी एक रेक्टेंगल है। अगर इस प्रकार देखें तो ये भी एक रेक्टेंगल है, हाँ ये भी एक रेक्टेंगल है, ये भी एक रेक्टेंगल है, बहुत सारे रेक्टेंगल बन जाएंगे यार। हम कैसे निकालें आंसर? मैंने बोला हर बार की तरह ब्रूट फोर्स से स्टार्ट करते हैं ना यार, उसके बाद ऑप्टिमाइज कर लेंगे बाद में, ब्रूट फोर्स से स्टार्ट कर लेते हैं। ब्रूट फोर्स क्या कहता है, ब्रूट फोर्स क्या कहता है समझते हैं। ब्रूट फोर्स कहता है कोई ऐसा रेक्टेंगल बनाओ जिसमें टू आ रहा हो, फिर कोई ऐसा रेक्टेंगल बनाओ जिसमें वन आ रहा हो, फिर कोई ऐसा रेक्टेंगल बनाओ जो कि फाइव आ रहा हो, जिसमें सिक्स आ रहा हो। इस प्रकार अगर ध्यान से देखें, अगर ध्यान से देखें मैक्सिमम Rectangular Area निकालने जा रहे हैं तो एरिया होता क्या है, एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, ठीक है। लेंथ इस केस में कांस्टेंट है दोस्त, सबकी लेंथ कांस्टेंट है, इसकी टू है, इसकी वन है, इसकी फाइव है, इसकी सिक्स है, टू है, थ्री। विड्थ या ब्रेथ इज समथिंग जो हम मैक्सिमम करना चाह रहे हैं, अगर ये हम मैक्स कर लेंगे तो हमारा मैक्सिमम एरिया निकल जाएगा, समझ गए इस बात को। तो बेसिकली मैक्स करना चाह रहे हैं हम विड्थ को। तो हमने क्या बोला, टू के साथ एक रेक्टेंगल निकालो जिसकी विड्थ मैक्सिमम हो, जिसके अंदर टू भी इंक्लूड पूरा का पूरा हो रहा हो और इसकी विड्थ भी मैक्सिमम हो। तो हमने सोचा यार टू को लेफ्ट में एक्सटेंड कर सकते हैं, नहीं कर सकते, लेफ्ट में कुछ है ही नहीं। राइट में कर सकते हैं, नहीं कर सकते यार। अब अगर वन की बात करें, अब अगर वन की बात करें तो वन को मैंने पूछा कि यार ऐसा कोई रेक्टेंगल बनाओ जिसमें वन तो पूरा इंक्लूड हो और साथ ही मैं उसको एक्सटेंड भी कर पाऊँ। तो वन तो पूरा इंक्लूड कर लिया, लेफ्ट में एक्सटेंड कर सकता हूँ, अरे हाँ स्पेस है, कर लिया। राइट में कर सकता हूँ, हाँ कर सकते हो, यहाँ कर सकता हूँ, कर सकते हो, यहाँ कर सकता हूँ, ऐसे करके आपने वन के लिए ये पूरा एरिया निकाल लिया। विड्थ क्या हो गई इसकी, सिक्स हो गई भाई, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, ये वन है और ये सिक्स है, तो आंसर क्या आ गया टोटल एरिया का, एरिया सिक्स आ गया है ना। उसी प्रकार हम गए फाइव पे, फाइव को मैंने पूछा लेफ्ट में एक्सटेंड कर सकता हूँ, नहीं कर सकते, कुछ है ही नहीं, है नहीं ना, कोई बार ही नहीं पड़ी वहाँ पे। राइट में एक्सटेंड कर सकता हूँ, अरे हाँ यहाँ तो स्पेस है, बार पड़ी हुई है, ठीक है। तो इन शॉर्ट ये क्या हो गया, दो, और एंटायर लेंथ कितनी थी, फाइव, तो आंसर क्या आ गया, टेन आ गया। उसी प्रकार मैं सिक्स पे गया, मैंने सिक्स से पूछा क्या तो लेफ्ट में एक्सटेंड कर दूँ, उसने बोला कोई बार ही नहीं है वहाँ पे यार, नहीं कर सकता। राइट में कर दूँ, कोई बार ही नहीं है, नहीं कर सकता, ठीक है। उसी प्रकार अब मैं टू में गया, मैंने पूछा देखो राइट में कर दूँ, उसने बोला हाँ बार तो है, कर सकता है। मैं लेफ्ट में कर दूँ, कर सकता है, लेफ्ट में कर दूँ, कर सकता है। इस प्रकार आपने इसका आंसर निकाला, ये क्या है टू और ये क्या है चार, आंसर क्या आ गया आठ। उसी प्रकार आपने थ्री से पूछा कि थ्री भाई तो राइट में एक्सटेंड कर दूँ, उसने बोला हो नहीं सकता, कुछ है ही नहीं वहाँ पे। मैंने बोला लेफ्ट में कर दूँ, उसने बोला वहाँ बार ही नहीं है, वहाँ भी नहीं कर सकता। तो इन शॉर्ट इस प्रकार आपने सारे के सारे एरिया निकाल लिए। ये ब्रूट फोर्स था भाई, आपने एक को पकड़ा और उससे पूछ रहे हो तो लेफ्ट या राइट में कर सकता हूँ भाई, वो बता देगा हाँ कर सकता है भाई, कंपेयर करते हुए आप जा रहे हो और आपको आंसर मिल गया। इन शॉर्ट हमने क्या किया होगा इस अप्रोच के अंदर, ब्रूट फोर्स में, ब्रूट फोर्स में हमने क्या किया होगा समझते हैं। हमने एक फोर लूप लगाया होगा जो कि ऐसे आ रहा है कि पहले टू पे जाऊंगा, इससे पूछूंगा, फिर वन पे जाऊंगा, इससे पूछूंगा, फिर इस पे जाऊंगा, इस पे जाऊंगा, ऐसे ऐसे करके हम पूछ रहे हैं। तो int i is equal to zero से लेके आई लेस देन एन तक हमने एक लूप चला रखा होगा। बहुत बढ़िया। तो इसमें सबसे पहले हम कहाँ पहुंच गए, टू पे आ गए। फिर टू से हमने पूछ लिया होगा यार एक लूप लगा के कि यार लेफ्ट में कितना आगे तक जा सकता हूँ, कुछ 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 यहाँ पे होगा। उसी प्रकार हमने एक और लूप पूछ लिया होगा लगा के राइट में कि यार राइट में कितना जा सकता हूँ, उसमें कुछ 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 होगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। और हमारा लूप बंद हो गया, यहाँ पे हमने कुछ एरिया वेरिया निकाल लिया होगा, बढ़िया। ऐसे करके कुछ लिख दिया होगा कि area is equals to max of जो भी आपका एरिया, और आपने यहाँ पे एक नया एरिया निकाल रखा होगा, न्यू एरिया, और उसमें मैक्स निकाल लिया होगा आपने न्यू एरिया से साथ, ठीक है। इन शॉर्ट इन शॉर्ट हमें क्या समझ में आ रहा है कि इस solution complexity O of n square होने वाली है। बेकार सोल्यूशन है भाई, एन स्क्वायर अच्छी। क्या मैं इसको ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ, क्या मैं इसको ओ ऑफ एन में ला सकता हूँ, सवाल यह है। क्या मैं इसको ओ ऑफ एन में ला सकता हूँ, ये समझते हैं। मैंने बोला हाँ ला सकते हो यार, तभी तुम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो Approach 2 की बात करते हैं, Approach 2 की बात करते हैं, अप्रोच नंबर टू की बात करते हैं। मैंने बोला मैं यहाँ पे Stack का यूज़ करूंगा और जो कॉन्सेप्ट मैंने पीछे सीखा ना अभी, Next Smaller Element और नेक्स्ट Previous Smaller Element, वो कॉन्सेप्ट यूज़ करूंगा और फटाफट कर दूंगा, मुश्किल नहीं है ज़्यादा। फटाफट से एक बार ग्राफ दोबारा बना लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी हो समझने में।
ठीक है, तो ये आपका इनपुट आपका ग्राफ है, जो भी आपका इनपुट एरे ये दिया हुआ है। ठीक है, लॉजिक समझते हैं क्या कहता है। लॉजिक क्या कहता है, लॉजिक क्या कहता है कि यार मैं किसी भी एरे को, किसी भी बार को, ये जो भी बार बनी पड़ी है उसको राइट एक्सटेंड तब कर पाता हूँ या वहां तक कर पाता हूँ जब तक मुझे उससे कोई छोटा एलिमेंट मिलता है। लेट्स से कि यहाँ पर एक बार है जो कि यहाँ पर इसके एक और बड़ी है, इसके एक और बड़ी है, इसके एक और बड़ी है। तो इन शॉर्ट जैसे मुझे बड़ी मिलती जा रही है ना यार, तो इतनी सारी बड़ी बार मिलती है, मैं इसको इस वाली बार को राइट में जा सकता हूँ और राइट सकता हूँ, तो इसको एक्सटेंड करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ जब तक मुझे बड़ी बार या फिर एटलीस्ट इक्वल बार मिलती जा रही है। लेट से मुझे एक छोटी मिल गई तो उसके बाद मैं एक्सटेंड कर ही नहीं पाऊंगा। तो इन शॉर्ट अगर मुझे स्मॉलर वैल्यू का इंडेक्स पता हो, लेट्स से लेट्स से इस वाली बार के लिए मुझे स्मॉलर इंडेक्स पता हो zero one two three four five, तो मुझे क्या दिख रहा है कि फाइव वाली बार के लिए पहली छोटी वैल्यू है, Next Smaller Element क्या आ रहा है, टू आ रहा है, टू का इंडेक्स क्या है, फोर है, फोर है, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार प्रीवियस की बात करूं तो प्रीवियस में सबसे पहला छोटा एलिमेंट कहाँ आ रहा है, वन आ रहा है, वन का इंडेक्स क्या है, वन है, तो ये वन आ गया। तो इसकी विड्थ क्या हो जाएगी फाइव के लिए, मेरे को क्या पता फाइव जो है वो ये रेक्टेंगल बनाएगा, इसकी विड्थ कैसे निकलेगी। मैंने बोला अगर मैं इसको बोल दूँ, अगर मैं इसको बोल दूँ नेक्स्ट, इसको बोल दूँ प्रीवियस, तो जो मेरी मैक्सिमम विड्थ निकलेगी ना वो कैसे निकलेगी, next minus previous minus one. इस केस के अंदर four minus one minus one that is two. ध्यान से देखो टू विड्थ है, है ना, टू विड्थ है ना इसकी, दूसरे कलर से बनाते हैं, टू है विड्थ, है ना। दोबारा समझाते हैं इस चीज़ को। लेट से मैंने आपको ये वाला ग्राफ अभी दिखाया, जहाँ पे ये एक चीज़ है, फिर ये एक चीज़ है, फिर ये एक चीज़ है, फिर ये एक और ग्राफ है, उसका यहाँ पे एक छोटा सा है, समझ गए। इंडेक्स है zero one two three four. मैंने क्या बोला कि मैं तो भाई इस वाले की बात कर रहा हूँ, इससे पूछा लेफ्ट में एक्सटेंड कर सकते हो, उसने बोला लेफ्ट में तो कुछ है ही नहीं यार, तो हमारा प्रीवियस जो है वो माइनस वन आ गया, कुछ था ही नहीं ना वहाँ पे, एक्सटेंड ही नहीं कर सकते थे। फिर मैंने पूछा यहाँ जा सकते हो, हाँ यार बड़ी है। फिर मैंने उससे पूछा और जा सकते हो, उसने बोला हाँ ये बड़ी है। मैंने बोला और जा सकते हो, उसने बोला ये वाला बार ही बड़ा जा सकता हूँ। बोला और जा सकते हो, उसने बोला नहीं यार और नहीं जा पाऊंगा क्योंकि यहाँ छोटा मिल गया, छोटा मिल गया, इसकी इंडेक्स क्या है, इसका इंडेक्स फोर है भाई, तो एक इंडेक्स पे ही आ गया मेरा माइनस वन और एक इंडेक्स फोर आ गया मेरा, ये नेक्स्ट के इक्वल है। अब जो मेरा रेक्टेंगल बन रहा है उसकी विड्थ क्या है, ध्यान से देखो, ये चार के विड्थ है ना, एक दो तीन चार है ना। अब अगर मैं अपने विड्थ निकाल के देखूँ तो विड्थ इज इक्वल टू क्या आ रही है, n minus p minus one, n की वैल्यू चार है, पी की वैल्यू माइनस वन है और ये माइनस वन, तो क्या आ गया four plus one minus one, काटा काटा आंसर आ गया चार, बढ़िया। तो यही तो निकाला था मैंने, ये तो निकाला था चार के विड्थ। तो इन शॉर्ट मैं मैक्सिमम विड्थ निकाल पा रहा हूँ using this formula n minus p minus one. अब अगर मेरे पास विड्थ आ गई तो मेरे पास एरिया निकालना भी आसान है ना भाई, लेंथ मल्टीप्लाई, लेंथ तो कांस्टेंट है, मल्टीप्लाई ब्रेथ, ब्रेथ आपने निकाल ली है ना। तो इसको कोड करते हैं फटाफट, आपको समझ में आ जाएगा लॉजिक कोड के साथ साथ ही, टेंशन लेने की नीड नहीं है। तो फटाफट कोड कर लेते हैं जो भी हमने समझा अब तक। हमने बोला कि हम क्या करेंगे, इसको हम साइज सेव कर लेते हैं इन एन आई।
हाइट्स डॉट साइज। फिर मैंने क्या बोला कि मैं एक वेक्टर बना रहा हूँ जिसका नाम है नेक्स्ट एन साइज का, जो कि बेसिकली स्टोर करेगा n is equals to next is equals to, इसके अंदर क्या आएगी, Next Smaller Element के इंडेक्सेस आएंगे, ठीक है। इसमें हाइट्स पास कर दिया और उसका साइज पास कर दिया, स्पेलिंग गलत है हर बार की तरह। फिर मैंने क्या किया, मैंने एक और वेक्टर बना लिया, इसका नाम रख दिया मैंने प्रीवियस, साइज दे दिया एन, और ये प्रीवियस में मेरा Previous Smaller Element के इंडेक्स स्टोर्ड है, ठीक है। Previous Smaller Element के इंडेक्सेस स्टोर हैं, हाइट्स और एन पास कर दिया, बढ़िया। अब मैंने क्या किया, मैं एक फॉर लूप चला रहा हूँ, for int i equal to zero से लेके i less than n i plus plus. इसमें अपना एरिया कैलकुलेट कर लूँगा। एरिया कैसे कैलकुलेट करूँगा, लेंथ किसके इक्वल है, लेंथ मेरा जो भी इनपुट एरे है उसकी हाइट है, हाइट्स ऑफ आई। फिर मैं ब्रेथ निकालने जा रहा हूँ, breadth is equals to, breadth is equals to हमें क्या पता है कि ब्रेथ किसके इक्वल होगी, n minus p minus one, that is next of i minus previous of i minus one. ये हमने डिस्कस कर लिया था। फिर हमने क्या बोला कि यार एरिया निकालना है, इंट न्यू एरिया, एक चीज़ हमें हैंडल करनी पड़ेगी। न्यू एरिया निकाला हमने, इसका नाम दे दिया एल मल्टीप्लाई बी, इसको कैलकुलेट कर लिया एल मल्टीप्लाई बी करके, और हमने फिर अपने एरिया में मैक्स स्टोर कर लिया। एरिया बनाना पड़ेगा बाहर पहले, int area is equals to int min, ठीक है। यहाँ पर बोला area is equals to max of area comma new area, इन दोनों का जो मैक्स होगा। बढ़िया, आंसर यहाँ रिटर्न करवा दिया भाई, बढ़िया। यहाँ पे एक गड़बड़ हो सकती है कि एक केस ऐसा बन सकता है जहां पर मेरा नेक्स्ट जो है वो माइनस वन के इक्वल हो जाए। इन शॉर्ट मैंने बोला कि if next of i is equals to is equals to minus one, कौन सा केस है ये समझाया था पहले मैं आपको। इस केस की बात कर रहा हूँ, मान लो यहाँ पे सारे एलिमेंट जो है इक्वल है, सारे एलिमेंट जो है वो इक्वल है, तो इस केस में नेक्स्ट जो है और मेरा प्रीवियस जो है उसमें क्या स्टोर होगा हमारे करंट लॉजिक के हिसाब से, minus one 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 minus one. तो यहाँ पे अगर मैं n minus p minus one करूँगा किसी भी लॉजिक के लिए तो वो क्या आएगा, minus one plus one minus one. In short आपकी जो ब्रेथ है या फिर जो आपकी विड्थ है उस वो किसके इक्वल आ गई, वो आ गई माइनस वन के इक्वल। समझ आ रही है ये चीज़? जब आप एरिया निकालने जाओगे तो आपका एरिया जो है वो नेगेटिव में आ जाएगा, जो कि बेवकूफ़ी है। तो इन शॉर्ट क्या मतलब है इस बात का, प्रीवियस माइनस वन तो चलो समझ में आता है कि चलो मैं यहाँ से आगे तक की लेंथ निकाल लूंगा, बट नेक्स्ट माइनस वन समझ में नहीं आता। तो इन शॉर्ट हमने कंडीशन लगा दी कि यार if next is equal to equal to minus one, तो उस केस में क्या करना, नेक्स्ट को यहाँ डाल देना यार इस तरफ, जो कि बेसिकली आपका एन है। तो मैंने क्या बोला, अगर next of i is equal to equal to minus one है तो इसको एन के इक्वल कर देना। बहुत बढ़िया, इस कंडीशन का ध्यान रखें, सोल्यूशन बाकी सब तो आसान है। अब मैं ये वाला फंक्शन लिखने जाता हूँ यार, मैंने बोला प्राइवेट, और यहाँ पे मैंने क्या किया, वेक्टर ऑफ इंट, ये फंक्शन, और इसमें vector int A R R, और इसमें एक इंट एन इनपुट में आ रहा है, ठीक है, इस प्रकार। और मैंने अपना पुराने वाला फंक्शन कॉपी कर लिया।
इसको मैंने कॉपी कर लिया, इसको मैंने कॉपी कर लिया, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, थोड़े बहुत चेंजेस हैं, जो हमने पिछला फंक्शन लिखा वो लिखा हमने वैल्यूज़ के आधार पर, जब ये फंक्शन लिखेंगे वो लिखेंगे इंडेक्सेस के आधार पर। तो यहाँ पर हमने जो वैल्यू पुश करी है, इस वैल्यू पुश करने की जगह इसका जो इंडेक्स था जो कि आई है वो पुश कर देंगे हम, आई पुश कर दिया, बहुत बढ़िया। फिर यहाँ पे ये तो एस डॉट टॉप में इंडेक्स आ रहा है और करंट जो एक वैल्यू है, तो मुझे वैल्यू को वैल्यू से कंपेयर करना है, तो यहाँ पे ए आर आर लिख दिया ताकि मैं इसका वैल्यू निकाल पाऊँ, बहुत बढ़िया। बट हमने स्टार्टिंग में माइनस वन पुश किया है, तो अगर A R R of minus one आ गया तो दिक्कत हो जाएगी, तो उसको हम हैंडल कर लेंगे कि यार if S dot top is not equal to minus one तभी चलो भैया, नहीं तो मत चेक करना अगली कंडीशन, समझ आई। तो क्या चेंजेस करें हमने, एक चेंज ये कर दिया, फिर एक चेंज ये कर दिया और एक आई यहाँ पर डाल दिया। ये चेंज करके हमारा फंक्शन तैयार है। मैंने बोला ऐसे ही मैं अपना एक और फंक्शन बना लूँगा, इसका नाम मैंने क्या रखा है, ऐसे करके मैंने एक और फंक्शन बना लिया, इसका नाम रख दिया vector int previous smaller element और इसमें पास कर दिया वेक्टर इंट ए आर और इसका साइज, ठीक है। फिर दोबारा मैंने इसको कॉपी कर लिया और इसका मैं पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। क्या चेंजेस करने पड़ेंगे, मैंने बोला कुछ भी नहीं यार, इतना पार्ट ठीक है, बस फॉर लूप चेंज कर दो बस। यहाँ एन माइनस वन जीरो जा रहा है, आप जीरो से एन, एन तक चले जाओ, बहुत बढ़िया। इसके अलावा कोई चेंज करने की नीड नहीं है, समझ आ गई। अब फटाफट से इस कोड को रन कर लेते हैं भाई, समझ आ गई, रन करते हैं। क्या कह रहा है वो, वो कह रहा है नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कह रहा है, सेमी कॉलन लगा दो। अब चलते हैं, दोबारा चलाओ, दोबारा चलाओ, एक्सेप्टेड, सारे टेस्ट के चला के देखो, रन कोड करो, रॉन्ग आंसर, बहुत बढ़िया। तो क्या कह रहा है आपका आंसर टू माइनस टू आ रहा है। दोबारा समझते हैं, हमने माइनस टू वाला केस हैंडल नहीं करा क्या, टू और फोर इंट न्यू ये नेक्स्ट इक्वल तो ये है, तो ये हैंडल कर लो, बढ़िया। समझते हैं एक बार कहाँ गलती करी हमने करी होगी। Stack ये है, पुश किया माइनस वन, ये है, एन माइनस वन से जीरो तक जा रहे हो, करंट निकाल लिया है, S dot top minus one, A R R निकाल लिया है, एस डॉट टॉप पुश, ठीक है, जीरो से एन तक जा रहे हैं, not equal to minus one होना चाहिए, और S dot top greater than equal to current, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट निकाल लिया, प्रीवियस निकाल लिया, फिर हम ये लूप चला रहे हैं, लेंथ निकाल ली और ब्रेड्थ निकाल ली। अगर next equal to equal to minus one है तो हमने नेक्स्ट इक्वल टू एन कर दिया, नया एरे निकाल दिया, नेक्स्ट, ठीक है। यहाँ गलती करी है कि नेक्स्ट को अपडेट करने के बाद हमें बी को अपडेट करना है यार। चलो अब रन करते हैं, एक्सेप्टेड, सारे टेस्ट केस के साथ करो भैया, सारे टेस्ट केस के साथ चेक करो, एक्सेप्टेड। अब इसको सबमिट कर दो, सबमिट किया और एक्सेप्टेड आ गया, बहुत बढ़िया, समझ, बढ़िया बढ़िया, मज़ा आ गया। तो इन शॉर्ट हमारा लॉजिक हमने कर लिया है, जहाँ पे हमने बेसिकली क्या लिखा कि भैया Next Smaller Element के इंडेक्सेस ले आओ, भैया Previous Smaller Element के इंडेक्सेस ले आओ, और फिर सारे का सारा एरिया कैलकुलेट कर लो और मैक्स स्टोर करते रहना, आंसर रिटर्न कर देना। बहुत बढ़िया, इस प्रकार हमने इस सोल्यूशन कर लिया। ध्यान से अगर देखें तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन, फिर इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन, फिर ये लूप की कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन, तो इन शॉर्ट तीनों of n plus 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 हो रहे हैं, आंसर आपका ओ ऑफ एन आ जाएगा। तो जो सोल्यूशन हमने निकाला उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, ओ ऑफ एन हो गई। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, ओ ऑफ एन हो गई। बढ़िया सोल्यूशन है, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, बहुत बढ़िया, समझ में आ गई चीज़। अब इसमें इतना ही, मुझे बताना कैसी लगी आपको ये वीडियो, और मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय। कमेंट बता के जाना, फीडबैक इज इंपॉर्टेंट भाई। चलो।